चलिए चैप्टर का नाम क्या है सर हमारा? Branch account. अब branch account क्या होता है पहले देख लेते हैं, हमारे सिलेबस का क्या पार्ट है। अब ब्रांच ना दो तरीके के होते हैं सर। सर दो तरीके के कौन कौन से ब्रांच होते हैं? सबसे पहले तो ब्रांच क्या होता है ये देखिए, और इसमें ना मैं ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें टाइम थोड़ी लूँगा आपका, आपको सबको पता है ब्रांच क्या है। अब मैं सीधी सी बात करूं तो जहाँ पे मैं रह रहा हूँ, जहाँ पे हम रह रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे शॉप्स ऐसे हैं जो कि फेमस हैं, है ना। अगर मैं बड़ी बेसिक सी बात करूं तो यहाँ पे शॉप्स फेमस की बात करूं, एक बिट्टू टिक्की वाला है, वो भी फेमस है। तो अब बिट्टू टिक्की वाले का जो मेन जगह है, सिंपल से वर्ड में जो मेन जगह जहाँ से अपना स्टार्ट किया था, वो आप सबको पता होना चाहिए कहाँ का है वो, रानी बाग का। सबको पता है कि भैया मेन जो है रानी बाग, और रानी बाग से फिर ये एक एनएसपी में भी है और एक रोहिणी में भी है। तो हम जानते हैं कि भैया जो मेन है वो मेन है और बाकी सारा क्या है उसके ब्रांचेस हैं। तो एक मेन जगह पे होता है जहाँ से बिजनेस को ओरिजिन स्टार्ट किया जाता है, और बाकी के जो छोटे-छोटे और हम आउटलेट खोल लेते हैं, दुकान खोल लेते हैं, वो क्या होता है हमारा ब्रांच होता है। तो बड़ी सीधी सी बात है ब्रांच का मतलब, इसमें ज़्यादा और कुछ भी है नहीं और ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना हमें। अब ब्रांच हम हिंदुस्तान में भी खोल सकते हैं, हिंदुस्तान के बाहर भी खोल सकते हैं, दोनों चीज़ें पॉसिबल है ना। अब बिट्टू टिक्की वाला सोचे मैं लंदन में टिक्की बेचूंगा जाके, तो वो भी ब्रांच ही कहलाएगी, लेकिन वो कौन सी ब्रांच कहलाएगी आपकी? फॉरेन ब्रांच। वो कौन सी ब्रांच कहलाएगी? Foreign branch. तो मैंने बड़ा बेसिक सा एग्जांपल लिया कि एक बीटीडब्ल्यू है, सबने सुना होगा, या गुलाब ले लो, हल्दी, वैसे मेरे को गुलाब और हल्दीराम वगैरह का तो मेरे को पता नहीं भैया मेन ऑफिस का है, इनका तो पता है कि भैया स्टार्टिंग से जब जाते थे तो बस ये रानी बाग में नजर आते थे और कहीं था नहीं इनका, और स्पेशली ये लिख देते थे हमारी कोई ब्रांच नहीं है। तो रानी बाग से बाद थोड़े दिनों बाद मैंने क्या ऑब्जर्व किया कि अरे ये तो नेताजी सुभाष पैलेस में भी खुल गया, एनएसपी में भी खुल गया ये दुकान तो। तो थोड़े दिन बाद नोटिस किया तो ये रोहिणी में भी खुल गया, फिर नोटिस किया तो फिर ये मान लेते हैं सीपी में भी ओपन हो गया, वैसे पता नहीं है मेरे को सीपी का, ठीक है ना, सीपी में भी ओपन हो गया। थोड़े दिनों बाद ऐसे नोटिस किया तो जहां से इसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया था, that is इसका क्या होगा, हेड ऑफिस।
थोड़ा accounts में नाम देंगे, इज्जत देंगे इनको, उसे क्या बोलेंगे? हेड ऑफिस, ठीक है। और जहां जहां पे उसने छोटे छोटे अपने दुकान खोले वो क्या होंगे? ब्रांच होंगे। अब भैया ये ब्रांच पे और हेड ऑफिस पे मेनली जो कोई भी ब्रांच खोलता है ना अपना, उनका टेस्ट हर जगह क्या होता है? सेम होता है। आप रानी बाग वाले पे खा लो, एनएसपी पे भी खा लो, तो आपको टेस्ट क्या लगेगा? सेम लगेगा। ऐसा क्यों होता है सर? हर किसी का सेम, क्योंकि कारीगर अलग है, सब कुछ अलग है। ऐसा तो नहीं है कि वो अलग। तो वो क्या करते हैं, अपना जो उनका जो यूज करते हैं मटेरियल, वो मटेरियल ना हेड ऑफिस जो होता है हमारा उसके ऊपर डिपेंड करता है कि क्या भेजेगा। यानी सारा माल मटेरियल जितना भी है वो यहां से भेजा जाएगा। कहां से भेजा जाता है सर? हेड ऑफिस से। ध्यान देना, वो सारा का सारा मटेरियल कहां से भेजा जाता है? सारा का सारा मटेरियल भेजा जाएगा हेड ऑफिस से, और उसी के अकॉर्डिंग जो उसका इंस्ट्रक्शन है उसी के अकॉर्डिंग बनाना है। सेम मैं बात करूं, क्योंकि मुझे इसका ब्रांच पता था इसलिए एग्जांपल लिया। आप मैकडोनल्ड में चले जाओ, केएफसी में चले जाओ, सबका टेस्ट एक जैसा है, ठीक है ना। तो वही कहानी है। अब बिट्टू टिक्की वाले ने बोला कि मैं लंदन में खोलूंगा, यूके में, यूके में खोलूंगा, तो क्या इसे हम ब्रांच बोलेंगे? हाँ जी सर, ये भी ब्रांच है। इसे भी क्या बोलेंगे हम? ब्रांच बोलेंगे, ठीक है ना। इसे भी हम ब्रांच बोलने वाले हैं। अब मुद्दे की बात है सर, हमें क्यों पढ़ा रहे हैं, हम क्या सीखेंगे इस चैप्टर में? अब ब्रांच दो प्रकार के हो गए, आप ध्यान दो तो सर कौन कौन से दो प्रकार के हो गए? एक इनलैंड ब्रांच हो गया। अब इनलैंड ब्रांच का मतलब क्या है सर? देखो ये ना वर्ड, एक तो मैं सबसे बड़ा इंडिया के अंदर ना जो एजुकेशन सिस्टम है ना, बहुत सिंपल चीजों को बताने के बजाय ना एक नया वर्ड दे देते हैं जिसमें से जो बच्चा समझ नहीं पाए, जो बच्चा उस वर्ड को नहीं समझता तो उसके लिए मुसीबत बना रहता है। इनलैंड ब्रांच का मतलब होता है कि जहां पे उसने अपना स्टार्ट किया वहीं के अगर ब्रांच खोला जाए उसे इनलैंड ब्रांच बोलते हैं। तो बिट्टू टिक्की वाले ने कहाँ स्टार्ट किया? रानीबाग, यानी भारत के अंदर। और यहां ब्रांच खोला जाएगा तो कौन सा होगा? तो इसका बोल सकते हैं हम इंडियन ब्रांच बोल सकते हैं साधारण शब्दों में कि एक इंडियन ब्रांच होगा, है ना, एक इंडियन ब्रांच होगा। दूसरा, अब ये इंडियन ब्रांच अगर फॉरेन में खोल ले तो उसे क्या बोलेंगे? Foreign branch. सिंपल सी बात है, क्या बोलेंगे? Foreign branch, foreign branch.
तो सर अब branch accounting सीख रहे हैं। branch accounting का मतलब अब ये ब्रांच है, एनएसपी ब्रांच है, वहाँ से सामान आया ये लिखेगा, ये सामान बेचेगा तो ये लिखेगा, यानी काइंड ऑफ ना हमें इसका पी एंड एल तैयार करना है। एक प्रकार का हमें इसका क्या तैयार करना है सर, पी एंड एल। और पी एंड एल कैसे तैयार होता है, इधर खर्चे, इधर इनकम, और उस हिसाब से, ठीक है। अब कुछ बातें यहाँ पे भी होगी, ट्विस्ट होगी, जो कि हम अभी देखेंगे धीरे धीरे करके। अब यहाँ पे क्या क्या पॉसिबल हो सकता है सोचना। पहले तो आपको ये बात समझना चाहिए कि हम अकाउंटिंग इसकी नहीं करने वाले, हम अकाउंटिंग किसकी करने वाले हैं, जो उसकी छोटी छोटी दुकानें खोली है उसकी अकाउंटिंग। हम हमारे सिलेबस में ये भी नहीं है सर, बोला फॉरेन ब्रांच बाद में पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ा रहे हम आपको। तो हमें कौन सा ब्रांच करना है, इनलैंड या फिर इंडियन ब्रांच बोल सकते हो। तो पहले क्लियर होना चाहिए कि हम सीख क्या रहे हैं। अब आप पूरे चैप्टर के अंदर एक एग्जाम्पल याद रखना है, बिट्टू टिक्की वाला दिमाग को मैं इसी को एग्जाम्पल को लेके आगे तक लेके चलूँगा, तो फिर आपको कनेक्शन होता रहेगा। अब मुझे किसका बनाना है, अब यहाँ पे दो तरीके के ये ब्रांच हो सकते हैं, या तो ये पूरे तरीके से इस पे डिपेंडेंट हो या इन, ये इंडिपेंडेंट हो। तो दो हो सकते हैं ना। डिपेंडेंट का मतलब सारा काम यही कर रहा है, अकाउंटिंग इसकी यही कर रहा है, सामान यही भेज रहा है, सब कुछ ये कर रहा है, तो ये ब्रांच किसके ऊपर डिपेंड है। और एक होता है इंडिपेंडेंट branch. इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट ब्रांच में सब कुछ क्या कर रहा है, यही कर रहा है, अपना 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 अपना, सब कुछ क्या कर रहा है अपना। तो अपना पी एंड एल भी भाई तू ही बना ले, मैं क्यों बनाऊँगा। हमारे में है डिपेंडेंट ब्रांच, इंडिपेंडेंट ब्रांच भी हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है, समझे। यानी सारी जिम्मेदारी कौन उठाने वाला है, हेड ऑफिस। अकाउंटिंग इसकी करेंगे लेकिन करने वाला ये होगा, समझ रहे हो बात। करेंगे इसके लिए लेकिन करेगा कौन, हेड ऑफिस करेगा, ठीक है। अब हेड ऑफिस कैसे कैसे ट्रीट करेगा, जो भी उसको सामान भेजेगा वो खर्चे में लिख लेगा। यानी मान लेते हैं एक पी एंड एल बनाया, बड़ी सिंपल सी बात है सर, एक पी एंड एल बनाया, यहाँ से क्या भेजेगा, मटेरियल ले भाई तेरे को टिक्की बनाना है, आलू ले जा और उसके साथ दही ले जा, जो भी बनाना है सारा एकदम सेम प्रॉपर देगा ये, तो यहाँ से भेज दिया। तो ये हेड ऑफिस क्या करेगा, मैंने क्या करा सर, मैंने क्या करा, गुड्स को क्या कर दिया, सेंड कर दिया। परचेज तो नहीं लिख सकते, क्या कहेगा, गुड्स मैंने क्या कर दिया, सेंड कर दिया। इसके बाद ये ब्रांच के ऊपर सामान आएगा और इस ब्रांच के ऊपर सामान क्या होगा, बनने लगेगा, टिक्की बनने लगा मान लेते हैं हम। अगर टिक्की इसने बना दिया उसके बाद क्या होगा, ये बेचेगा। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है सर, या तो ये नगद बेचेगा या तो उधार बेचेगा। वैसे हालाँकि यहाँ उधार मिलता नहीं, मैं मान लेता हूँ दोनों ऑप्शन है। अब यहाँ पे ये क्या कहेगा भैया, ये तो हमारे कौन से साइड है, हमारे खर्चे के साइड, ये साइड कौन से हमारे, और ये साइड कौन से हैं इनकम के। आप इमेजिन करो, इसको दिमाग में लो कि सर इसके खर्चे क्या-क्या हो सकते हैं, इसके खर्चे क्या-क्या होंगे। सर जो सामान भेजा वो भी खर्चा, जो लेबर को सैलरी दिया वो भी खर्चा, जो वेजेस दिया वो भी खर्चा, जो दुकान का किराया दिया वो भी खर्चा, वो सारे खर्चे होंगे। तो यहाँ पे सारे खर्चे आ जाएंगे, कोई दिक्कत? ठीक है, नहीं ना। अब दूसरा इनकम का सोचते हैं। इनकम तो भैया जो यहां से ये पैसे दे देगा वही तो इनकम होगा, ठीक है ना। तो जो यहां से पैसा देगा, अब ये पैसे दो जगह से ला सकता है सर ये, या तो ये क्या कर सकता है, एक तो कैश पैसा आएगा इसके पास, है ना, एक तो पैसा कौन सा आएगा, कैश आएगा। दूसरा अगर इसने उधारी दे रखा है, उधार दे रखा है तो उससे पैसा थोड़ी ना आया, अगर मैंने उधार दे दी तो नहीं, हाँ लेकिन उधार वालों से पैसे बाद में मिलेंगे। तो मैं एक कह सकता हूं कलेक्शन फ्रॉम डेटर, दो तरीके से पैसे आएंगे। और ये क्या करेगा, डेली, या तो ये मालिक चला जाएगा बिट्टू टिक्की वाला नेताजी पे, दिखा भाई कितना पैसा है, और लेके आ जाएगा अपना, और वो यहां एंट्री कर देगा कैश रिसीव, ठीक है ना। या फिर ये क्या करेगा, सारा पैसा इकट्ठा करके बोलेगा मैं मालिक हूं, तुम वहीं से बताओ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं हर ब्रांच में डेली जाऊं और फिर मैं पैसे वहां से ड्रॉर से निकाल के लाऊं, जो उनका ड्रॉर होता है जहां रखते हैं वो। या तो फिर ये क्या करेंगे, वहां से पैसे भेज देंगे। तो जब ये पैसा भेजेगा ना, तो कोई चीज भेजने को एक शब्द बोलते हैं रेमिटेंस। क्या शब्द बोलेंगे? रेमिटेंस बोलते हैं, कोई चीज भेजना। तो अगर ये यहां से यहां पैसा भेजेगा तो ये क्या होगा सर, रेमिटेंस, ये होगा रेमिटेंस। अब रेमिटेंस में क्या क्या आ सकता है, एक तो कैश सेल्स का पैसा आ सकता है, और दूसरा क्या आ सकता है, कलेक्शन फ्रॉम डेटर का पैसा आ सकता है। तो यानी टोटल मिला के देखा जाए तो हमें क्या प्रिपेयर करना है sir, P and L prepare करना है। पी एंड एल प्रिपेयर कौन करेगा सर, हेड ऑफिस प्रिपेयर करेगा। किसके लिए प्रिपेयर करेगा, ब्रांच के लिए प्रिपेयर करेगा। और ब्रांच के लिए इधर सारे क्या आएंगे, खर्चे, और इधर सारे क्या आएंगे। इसके अलावा भी कुछ हमारा हो सकता है पॉइंट। अब एक चीज और ध्यान देना, वो मैं अकाउंट बनाऊंगा तो कंसिडर कर लूंगा। हम कौन सा ब्रांच सीख रहे हैं, अब इनलैंड ब्रांच में भी दो होते हैं, डिपेंडेंट और हम कौन सा सीख रहे हैं, डिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है। क्या फॉरेन ब्रांच हम सीखेंगे? नहीं सीखेंगे। तो उसी तरीके से देखा जाए तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये सामान भेज रहा है और ये ये कर रहा है। तो दिमाग में यही लेके चलना कि भाई बिट्टू टिक्की वाला या हेड ऑफिस सारा करता धरता है, उसी के हिसाब से चलेगा। चैप्टर बहुत आसान है, बहुत सिंपल सा चैप्टर है। हमें पी एंड एल बनाना है और P and L trading P and L वाला नहीं, थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे पी एंड एल इसको। और अगर ये हमें चीजें समझ में आ जाता है, हमें डेटा गिवन होगा, डेटा फिल करना है और हमारा ब्रांच इस तरीके से चलेगा। तो चलिए मैं कुछ एक फॉर्मेट बता दूं आपको, सर क्या फॉर्मेट फॉलो करने वाले हैं हम। तो ये है हमारा, यानी सर आपने अभी बताया वो भी लिख दो, एक डिपेंडेंट ब्रांच है, डिपेंडेंट का मतलब करता धरता कौन है, हेड ऑफिस, सब काम कौन करेगा, हेड ऑफिस। एक है हमारा independent branch, independent branch. Sir independent branch की बात करें, अब इसके एग्जाम्पल भी हो जाना चाहिए कि कौन से ब्रांच हमारे डिपेंडेंट है और कौन से ब्रांच इंडिपेंडेंट है। एक दो एग्जाम्पल रियल लाइफ के देख लेते हैं तो हमें थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। जैसे मैं बात करूं टाटा, ठीक है ना, तो टाटा जो होता है ना, काम करता है ना, हमेशा इंडिपेंडेंट बेसिस पे काम करता है। उसके जितने भी यूनिट हैं वो क्या कहता है कि आप अपना करिए, अपना सामान कहाँ से लाएंगे, सब कुछ आपका जिम्मेदारी है। तो टाटा के जितने भी ब्रांचेस हैं या जितने भी उनके यूनिट हैं, यूनिट का मतलब टाटा टी भी है और टाटा मोटर भी है और टाटा पावर भी है, सब चीज़ें हैं। तो जो टाटा टी वाला है ना, तो रतन टाटा जी क्या कहते हैं, भैया टाटा टी तुम समझो कैसे चलाओगे, हमें नहीं पता, हम तो बस आइडिया दे दिया है बस, वो तुम्हारी जिम्मेदारी है। वहां का अलग एक सीईओ अपॉइंट कर देगा, वहां सब कुछ अलग अलग अपॉइंट कर देगा। टाटा मोटर भाई तुम्हारी जिम्मेदारी है कैसे चलाना है, मैं तो बस देखूंगा तुम सही काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, जिम्मेदारी तुम्हारी है, कहाँ से पैसे लाना है, कहाँ से, सब कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी। तो ये हो जाता है इंडिपेंडेंटली काम करना। एक होता है डिपेंडेंट, जैसे कि रिलायंस है, रिलायंस डिपेंडेंट। अब देखो कहीं भी होगा, आप देखना कई बार कुछ भी आएगा, जियो आएगा तो मुकेश अंबानी खड़ा हो जाएगा, रिलायंस पेट्रोल होगा मुकेश अंबानी खड़ा हो जाएगा, मतलब वो हर किसी को चला रहा है वो, तो वो उसके जितने भी यूनिट है ना वो डिपेंडेंट है एक तरीके से, किसके ऊपर, मुकेश अंबानी। टाटा में कभी भी ऐसा नहीं होता, टाटा मोटर में कुछ भी आएगा तो कभी भी रतन टाटा नहीं बोलेगा। जो टाटा मोटर वाला पर्सन है जिसको बनाया है सीएफओ मेन पर्सन, वो आके बोलेगा कि ऐसी ऐसी दिक्कत चल रही है। समझ में आ रही है बात आपको? तो इसी तरीके से बड़े सारे एग्जाम्पल्स हैं जैसे जो कि हमारे डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट भी होते हैं। जैसे कि हमारे बैंकिंग के जितने भी बैंकिंग के ब्रांच होते हैं सभी इंडिपेंडेंट होते हैं सर, क्योंकि मान लो अगर एक यहाँ पे एनएसपी में ब्रांच खोल दिया गया तो हेड ऑफिस बोलता है एनएसपी में हम ब्रांच खोल के दे रहे हैं। इनका काम पता है कैसे चलता है इंडिपेंडेंट वालों का? अब हमारे पास एक बंदा मैनेजर है, काम कर रहा है और बहुत टाइम से काम कर रहा है बैंक का, और बैंकिंग का काम क्या होता है, लोन देना मेनली। अब मैनेजर को बोला कि भैया हम तेरे को एक जगह भेजेंगे, तेरी सैलरी अभी कितनी है, पाँच लाख है, तेरी सैलरी दस लाख महीने की कर देंगे।
तेरे को एक नया ब्रांच खोल के दे रहे हैं और उस ब्रांच का तेरे को बना देते हैं एकदम जनरल मैनेजर, तेरे बिना वहाँ पे कुछ नहीं होगा, करेगा काम? उसने बोला हाँ करूँगा, लेकिन कंडीशन है वहाँ से तेरे को 500 करोड़ रुपए का धंधा देना होगा, 500 करोड़ रुपए का वहाँ से तेरे को लोन एंड एडवांस कहीं से उठा के देना होगा। तो जब वो ब्रांच वाले, अब वो मैनेजर चला गया, उसकी सैलरी भी बढ़ गई, अब वो मान लेते हैं एनएसपी में खोल लिया, तो एनएसपी में वो नई नई स्कीम लाएगा। आप इसीलिए कई बार जाओगे ना तो कई ब्रांचों के अंदर free account, zero balance account खुल रहा होता है और कई ब्रांच में नहीं खुल रहा होता है, ठीक है ना। तो वो क्यों होता है? वहाँ के मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पहले क्या करेगा, जीरो बैलेंस पे खोल भाई, क्योंकि जो हेड ऑफिस है उसने बोल दिया तू जो मर्जी कर, मेरे को तो 500 करोड़ रुपए का बिजनेस चाहिए, बात खत्म। तू जीरो बैलेंस पे अकाउंट खोल, इतने पे अकाउंट खोल, जैसे भी खोल, मेरे को 500 करोड़ रुपए का बिजनेस देना है। तो वो क्या करता है, इसी हिसाब से उसको कस्टमाइज करता है। तो जितने भी हमारे बैंकिंग के ब्रांच है सारे इंडिपेंडेंट ब्रांच होते हैं। हर ब्रांच का एक फिक्स होता है कि भैया तेरे को ब्रांच दिया गया है और यहाँ से तेरे को इतना रेवेन्यू जनरेट करना है, और जिस ब्रांच से उनको लगता है लॉस होता है, बैंकिंग कंपनी उसको क्या कर देती है, बंद कर देती है फट से, और वो जितने भी एम्प्लॉय है उस एम्प्लॉय को कहीं और शिफ्ट कर देगी या उनकी नौकरी चली जाती है। इस तरीके से चलते हैं। और डिपेंडेंट में क्या होता है, चेन होता है पूरा, और डिपेंडेंट के अंदर क्या होता है कि हम ही सब कुछ इन्वॉल्वमेंट लेते हैं उसके अंदर। तो हम करेंगे sir dependent branch, dependent branch. Sir dependent branch के अंदर भी कितने टाइप के अकाउंट अकाउंट बनाएँगे, कुछ ये तो बता दें। यानी सर मैं यहाँ पे इंडिपेंडेंट के आगे क्या करूँ, क्रॉस, फॉरेन ब्रांच के आगे क्या करूँ, क्रॉस। समझ में आई बात आपको? इसे हमें नहीं पढ़ना। अब डिपेंडेंट ब्रांच जो है इसके अंदर क्वेश्चंस हमें फाइनली क्या निकालना है। एग्जामिनर पूछेगा डिपेंडेंट ब्रांच है, ये ब्रांच है, वो ब्रांच है, ऐसा ऐसा हो रहा है, वैसा वैसा हो रहा है, आप इसका प्रॉफिट एंड लॉस बताइए, बस एग्जामिनर ये पूछेगा। तो भैया प्रॉफिट और निकालने लॉस निकालने के दो मेथड हैं, दो मेथड्स हैं इसके निकालने के, वो दोनों मेथड में से कोई से भी आ जाता है। एक है हमारा sir debtor system, debtor system, ठीक है ना, एक है डेटर सिस्टम और एक है सर स्टॉक डेटर सिस्टम, एक है सर स्टॉक डेटर सिस्टम, एक है सर डेटर सिस्टम और एक है स्टॉक डेटर सिस्टम। दो सिस्टम हो गए ना हमारे, एक है स्टॉक डेटर सिस्टम और एक है डेटर सिस्टम। पहले हम डेटर सिस्टम करेंगे और फिर उसके बाद करेंगे हम स्टॉक डेटर सिस्टम। जब ये दोनों पार्ट हम कंप्लीट कर लेंगे, दोनों को समझ लेंगे और चार चार पांच पांच सवाल इस पे कर लेंगे, चैप्टर हो जाता है खत्म हमारा। समझे बात?
तो हम पहले कौन सा करने जा रहे हैं सर? पहले करने जा रहे हैं हम डेटर सिस्टम। पहले हम करने जा रहे हैं डेटर सिस्टम। तो चलिए डेटर सिस्टम होता क्या है और कैसे काम करता है ये देखेंगे। लेकिन मजे की बात पता है कि मेथड्स है, कभी भी किसी चीज के मेथड चेंज होते हैं तो आंसर पे फर्क नहीं पड़ता जनरली 99%। अब आप दो प्लस दो चार कर लो, दो इंटू दो कर लो चार, मेथड चेंज कर दिया ना, तो उसमें आंसर हमारा फर्क नहीं। तो जो इससे प्रॉफिट निकलेगा वही प्रॉफिट किससे निकलेगा, इससे निकलेगा। बस करने का वे बदल जाता है। जैसे प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन या नॉर्मल डेप्रिसिएशन, दोनों अलग-अलग तरीका है करने का, लेकिन आंसर क्या निकलेगा दोनों में, सेम निकलेगा। समझ में आई बात आपको? तो ये हमारा मेथड है डेटर सिस्टम। डेटर सिस्टम में हम बनाते हैं एक branch account, एक बना रहे हैं हम, इसका नाम है branch account, ठीक है ना, इसका नाम है branch account. और मैं थोड़ा सा समझाने के लिए एक तरीके से पी एंड एल है, क्योंकि ब्रांच चैप्टर है इसलिए हम पी एंड एल को नया नाम दे रहे हैं branch account के नाम से। इस अकाउंट का मेन पर्पस क्या होगा, प्रॉफिट या लॉस निकालना। फाइनली अगर इधर निकलता है तो क्या निकलेगा, प्रॉफिट, और इधर निकलता है तो क्या निकलेगा, लॉस। लेकिन यहाँ पे कोई ट्रेडिंग व्रेडिंग वाला कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। सबसे पहले सर यहाँ पे पर्टिकुलर अमाउंट, और ये भी दो, इसके अंदर भी दो मेथड्स हैं, एक है हमारा आईपी प्राइस पे, एक है बिना आईपी प्राइस पे। तो हम अभी सिंपल वाला कर रहे हैं, आईपी वाले को हम कल देखेंगे कि आईपी प्राइस क्या है। ये आईपी का मतलब यहाँ पे क्या रहने वाला, इनवॉइस प्राइस पे। अब देखो मैं एक बात आपसे सिंपल पूछना चाहता हूं, आप इसको ध्यान से समझते जाइएगा, सुनते जाइएगा। अगर मैं यहां पे लिखूं बिल्डिंग 5 लाख का, और यहां पे फिर मैं लिख दूं बिल्डिंग 4.5 लाख का, एक तो ये तरीका है। तो यहां बिल्डिंग 5, यहां बिल्डिंग 4.5, यानी ये शुरू में इतने का था और लास्ट में इतने का था। मैंने लो इसको लिख दिया ओपनिंग और इसको लिख दिया मैंने क्लोजिंग। तो अल्टीमेटली 50,000 रुपए इस अकाउंट के अंदर कितना रिफ्लेक्ट हुआ, पचास हजार। अगर मैं यहाँ भी पाँच लिखूं, यहाँ भी पाँच लिखूं, तो अकाउंट पे कोई मतलब ही नहीं बनता। अभी देखा जाए तो अकाउंट में कितना रिफ्लेक्ट हुआ? पचास हजार। पचास हजार रुपए इस साइड ज्यादा है, है ना, इस साइड हमारे पचास हजार रुपए ज्यादा है। और मैं ये भी बोल सकता हूं कि पांच लाख का सामान है, अब बच रहा है चार पचास का, तो इसका मतलब बीच का डिफरेंस क्या लग गया होगा? डेप्रीशिएशन। बीच का डिफरेंस क्या लग गया होगा? तो डेप्रीशिएशन लगाने के दो तरीके होते हैं, या तो मैं भैया एसेट्स को ना लिख के इधर सिर्फ मैं पचास हजार रुपए दिखा दूं, ऐसे दिखा दूं डेप्रीशिएशन, या फिर मैं अगर इसको नहीं दिखाता डेप्रीशिएशन और सिर्फ मैं ये दो बैलेंस लिख देता हूं, तब भी इधर पचास हजार रुपए दिख रहे हैं आपको, दिख रहा है इधर पचास हजार, क्योंकि साढ़े चार से साढ़े चार तो कैंसिल हो गया, बचा इधर एक्स्ट्रा कितना। तो यहाँ पे ना पी एंड एल तो बना रहे, तो डेप्रीशिएशन दिखाने का थोड़ा सा स्टाइल बदल गया है। क्या बदला है सर? हम यहाँ पे एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस लिखेंगे और एसेट्स का क्या लिखेंगे, तो ऑटोमेटिकली डेप्रीशिएशन इसमें रिफ्लेक्ट, समझ रहे हो बात। तो यहाँ पे हम सारे के सारे एसेट्स का ओपनिंग बैलेंस लिखने वाले हैं। सारे का सारे का मतलब किसका, जैसे to opening balance, to opening balance में क्या रहेगा आपका? स्टॉक का बैलेंस, आपका मशीनरी का बैलेंस, आपका डेटर का बैलेंस, आपका कैश का बैलेंस, आपका अदर एसेट्स का बैलेंस। अदर एसेट्स में कुछ भी हो सकता है, प्रीपेड एक्सपेंस हो सकता है आपका, और बिल्डिंग हो सकता है, मशीनरी हो सकता है, कंप्यूटर हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो मैंने अदर एसेट्स लिख दिया तो समझ जाओ इसमें सारे एसेट्स आ सकते हैं। तो इनके क्या लिखे मैंने इधर सर? ओपनिंग बैलेंस लिखे हैं। क्या लिखे हैं इधर? और इसे इंटरनली टोटल करिए या बाहर लिखिए, वो आपकी इच्छा है, टोटली डिपेंड ऑन यू। और इसको टोटल करके यहां दिखा देंगे, कोई दिक्कत सर? इसका इंपैक्ट इस अकाउंट में तब तक नहीं दिखेगा जब तक कि आप इसका क्लोजिंग बैलेंस भी ना ले लो। तो मैं क्या करूंगा, यहां पे क्लोजिंग बैलेंस भी लिखूंगा, by closing balance. Sir closing balance किस किस का होगा? जो यहां दिख रहा है सबका क्लोजिंग होना चाहिए भैया। अगर आपने यहां स्टॉक लिखा है तो स्टॉक का भी क्लोजिंग होना चाहिए, बशर्ते कंडीशन वो है कि आपका स्टॉक है ही नहीं तो क्लोजिंग कहां से लिखोगे। आपने मशीनरी लिखा तो मशीनरी का क्लोजिंग होना चाहिए, तभी डेप्रीसिएशन रिफ्लेक्ट होगा। अगर मशीनरी आपने बेच दिया तो यहां दिखेगा ही नहीं। यानी सभी का एक एक करके आपका पहला टारगेट होगा क्लोजिंग लिखना, ढूंढ ढूंढ के। तो मैंने स्टॉक का भी लिख दिया, मान लेते हैं मेरे पास सबका बचा हुआ है, मैंने मशीनरी का भी लिख दिया है ना, मशीनरी के बाद मैंने डेटर का भी लिख दिया, डेटर के बाद मैंने किसका लिख दिया? कैश का भी लिख दिया और मैंने अदर एसेट्स का भी लिख दिया। पहले बताओ, इतनी बात समझ में आ रही है आपको? अगर आपको इतनी सी बात समझ में आ रही है तो मतलब आपको ठीक ठाक समझ में आ रहा है कि हम कर क्या रहे हैं। अगर इसको समझ ही नहीं आ रहा है सर इधर एसेट्स इधर ये branch account क्या चल रहा है, तो फिर नहीं आ रहा समझ में। हम क्या कर रहे हैं, मैं बेसिक से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। क्लियर है, यहाँ तक समझ में आ रहा है? यानी सर सारे के सारे एसेट्स और उसका क्लोजिंग बैलेंस, अगर लाइबिलिटी हुआ तो उसका भी इधर लिख लेंगे और उसका क्लोजिंग बैलेंस किधर जाएगा, इस साइड। कितना आसान चैप्टर है ना ये। तो बाय साइड में क्या लिखेंगे, बाय आपका ओपनिंग, ओपनिंग लाइबिलिटी। और मैं ना ओपनिंग लाइबिलिटी का नाम नहीं लिखना चाहता क्योंकि सवाल में बहुत रेयर पूछा जाता है। और टू क्लोजिंग, क्लोजिंग लाइबिलिटी। अब सर ओपनिंग लाइबिलिटी में क्या हो सकता है, आउटस्टैंडिंग रेंट हो सकता है, आउटस्टैंडिंग सैलरी हो सकता है आपका, और क्रेडिटर हो सकता है आपका। तो यही सारी चीजें हमारे होते हैं क्या, लाइबिलिटी, जितने भी देखें। तो इधर आएगा, मैंने एक सिंपल सा वर्ड लिख दिया ओपनिंग लाइबिलिटी, और इधर आपके क्वेश्चन में 99% चांसेस मान के चलो लाइबिलिटी वाला पोर्शन नहीं होता है, सिर्फ किसका पोर्शन होता है हमारा, एसेट्स का पोर्शन होता है, ठीक है ना। अब हमें क्या है कि भैया इनके जो है ना आपके टाइप, अब स्टॉक का क्लोजिंग स्टॉक बनाने के लिए या डेटर का क्लोजिंग ढूँढने के लिए या कैश का ढूँढने के लिए या मशीनरी का ढूँढने के लिए, इन सब का मुझे एक कैलकुलेशन बिठाना पड़ेगा। मैंने बोला कि भैया मशीनरी शुरू में था 5 लाख का और मैंने नीचे क्लोजिंग ना बता के मैंने बोला डेप लगेगा 10%, तो क्लोजिंग बताओ कैसे बताएँगे, बताओ क्लोजिंग क्या आएगा, डेप्रिसिएशन को माइनस कर देंगे यानी कितना, 4,50,000। तो ये चीज आपको करके फिर कैलकुलेट करके दिखाना होगा। कभी भी आपको क्लोजिंग बैलेंस अभी का नहीं मिलने वाला, तो क्लोजिंग बैलेंस आपको बनाना होगा, ठीक है ना। तो एसेट्स का तो इसका आपने डायरेक्टली कर लिया, या तो इसका आप क्या करिए अकाउंट बना लीजिए। अगर आपने अकाउंट बना के करना है तो अकाउंट बना के कैसे करेंगे, ये बन गया हमारा मशीनरी अकाउंट, टू बैलेंस कितने का है 5 लाख, और बाय डेप्रीशिएशन 50,000, बाय बैलेंस सीडी 450, और आप क्या करेंगे ये वाला सीडी उठा के यहाँ पे दिखा देंगे। समझ रहे हो? एक तो ये तरीका है। अगर बोल रहे हो सर अकाउंट पे क्यों झमेले में पाल रहे हो, मैं हमें तो पता चल रहा है ना 4.5 लाख होगा तो खत्म करो, तो अकाउंट मत बनाओ भाई। हाँ मैंडेटरी नहीं है। अगर सवाल में कहता है कि आप बनाइए तब तो मैंडेटरी हो जाता है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं है। लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स ऐसे हैं ना जिसके लिए आपको बनाना ही पड़ेगा, नहीं तो आपका मतलब कि नहीं निकलेगा। जैसे कि आपका डेटर, जैसे कि डेटर, डेटर का क्लोजिंग बैलेंस निकालने आपको आना ही चाहिए। तो इसके हेल्प करने के लिए यानी ओपनिंग से क्लोजिंग बनाने के लिए कुछ जो कॉम्प्लिकेशन क्रिएट कर सकता है वो कर सकता है डेटर, तो उसके लिए उसका एक सेपरेट अकाउंट भी सीख लेंगे हम और बना भी लेंगे। कौन सा मेथड चल रहा है सर ये?
दो मेथड बताए थे, याद है, भूल गए? डिपेंडिंग मेथड कौन सा होता है? हाँ, विदाउट आईपी, आईपी नहीं, देखो कितनी जल्दी भूल रहे हो। सर दो मेथड बताए थे, देखिए, और स्टॉक हम कर कौन सा रहे हैं अभी? डेटर सिस्टम चल रहा है, ठीक है, अभी चल रहे हैं डेटर सिस्टम। इधर आएगा पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, ठीक है। अब डेटर अकाउंट बनाना सीखते हैं। डेटर अकाउंट मेरे को तो कोई भी अकाउंट बनाने बोले तो मुझे ज्यादा समझ में पता है कैसे आता है, मैं कैसे सीखता हूँ अकाउंट बनाना। सोचता हूँ सबसे पहले ये पता करो ये एसेट्स है कि लाइबिलिटी है। अब अगर मुझे समझ में आ गया कि भैया ये एसेट्स है तो इसका बीडी इधर लिखूंगा, सीडी इधर पहले ही लिख लूंगा। अगर ये लाइबिलिटी है तो इसका बीडी इधर लिख लूंगा, सीडी इधर लिख लूंगा। अब जिधर से बीडी है उधर से बढ़ जाता है और जिधर सीडी है उधर से घट जाता है। इसका सिंपल सा लॉजिक है। तो डेटर अकाउंट मैं तो मानता हूं एसेट्स है, आपको भी लगना चाहिए क्या है ये एसेट्स। इस यहां पे क्या लिखेंगे, बैलेंस बीडी, और इस साइड में क्या आएगा, बैलेंस सीडी। और मे बी पॉसिबिलिटी है कि ये बैलेंसिंग फिगर हो, मे बी पॉसिबिलिटी है कि ये क्या बने हमारा बैलेंसिंग फिगर। यहां से क्या क्या निकलेगा मैं अंडरलाइन कर दूंगा। सर अब घटने के क्या क्या रीजन है? मेरा पैसा लेके कोई भाग गया, बैड डेट्स, तो घट जाएगा, है ना। अगर मेरा पैसा लेके कोई चला गया तो घट जाएगा। थोड़े पेन को ठीक कर लेते हैं। By bad debts, by bad debts, ठीक है ना जी, ये लिख लिया। एक तो ये तरीका। और बताओ डेटर क्यों घट सकता है? उससे पैसे मिल जाए, अगर वो पैसे देगा तो घटेगा ना, तो किधर लिखेंगे अगर डेटर से पैसे मिलेगा तो बताइए? बाई साइड में। बड़ा सिंपल सा है accounts तो इतना आसान है ना, बस समझने की चीजें होती हैं। अब बाई साइड में आपको कैश मिल जाए या फिर चेक मिलेगा तो क्या लिख देंगे यहाँ पे, बैंक, ठीक है ना, वो समझ, समझ में आ जाएगा। और सब कब घट सकता है, डेटर को डिस्काउंट दे दो, बाय डिस्काउंट। और एक बात ध्यान रखना, डिस्काउंट को ना हम अलाउंसेस भी कह देते हैं कई बार। डिस्काउंट को हम आगे आएगा ये कहानी के अंदर, ठीक है ना, अलाउंस भी बोल देते हैं डिस्काउंट को, नया शब्द है, ठीक है। और कब कम हो सकता है डेटर? मैंने आपको सामान भेजा, आपने वापसी कर दिया यार, तो क्या होगा, डेटर क्या हो जाएगा, कम, यानी बाय रिटर्न, ठीक है। और डेटर कम कब हो सकता है? आपको बीआर वाला कॉन्सेप्ट थोड़ा सा कभी कभी याद होगा कि अगर जैसे मैंने उधार माल बेचा, उधार माल बेचने के बाद आप मेरे डेटर बन जाते हो, लेकिन वही लेकिन वही मैंने क्या करा, आपको बोला कि लिखवा के ले लिया, तो वो क्या बन जाता है, बीआर बन जाता है। मान लो मैंने आपको उधार माल पांच लाख रुपए का बेचा, दैट इज डेटर, आपसे मैंने लिखवा के ले लिया दो लाख का, तो डेटर पता कितने का बचा, तीन लाख का, और दो लाख का क्या बन गया, बीआर। अगर मैं आपसे कुछ चीजें लिखवा के लूंगा तब भी तो डेटर कम होगा, सोचो, तो यानी बीआर। ये बहुत कंजेस्टेड लग रहा है, या समझ में आ रहा है? आ रहा है ना, ठीक है, चलिए बस। और सर बढ़ने का रीजन क्या है? बढ़ने का रीजन बताइए, घटने का तो बता दिया, बढ़ने का बता दो। हम उधार माल बेचते जाएंगे, बेचते जाएंगे, बेचते जाएंगे और डेटर बढ़ता जाएगा, यानी क्रेडिट, क्रेडिट सेल्स। और क्या है बढ़ने का रीजन? बीआर डिसऑनर्ड हो जाए तभी बढ़ सकता है, लॉजिक लगाओ। आपसे मैंने गारंटी लिया, तीन लाख के डेटर हो गए और आप गारंटी फेल कर जाओगे, बोलेगा हट तू फिर से क्या बन गया, डेटर बन गया, जोड़ देते हैं, यानी बीआर डिसऑनर्ड। मैं जितने वैसे इतने ज्यादा डिटेल में आएगा नहीं, लेकिन मैं सब कुछ डालना चाहता हूं, ठीक है, बढ़ने के रीजन। तो सर इससे एग्जामिनर क्या चाहता है, हमसे चाहता क्या है एग्जामिनर, ये तो बताओ, ये अकाउंट बना लिया तो एग्जामिनर ना इससे आपसे दो ही तीन चीजें चाहेगा। और एग्जामिनर आपसे दो तीन चीजें क्या चाहने वाला है सर? एग्जामिनर आपसे दो तीन चीजें, एक तो ये चाहेगा, ठीक है, एक तो ये निकलवाना चाहेगा आपसे, और सर और, और भी कुछ निकलवाएगा क्या? एक ये निकलवाना चाहेगा आपसे, ठीक है ना। पहले यहां तक देखिए, कोई डाउट?
बच्चे पूछ रहे हैं सर कैश किस चीज की एंट्री है? मैं बताऊं ना, मेरे को इसमें थोड़ा सा मजा सा नहीं आ रहा क्योंकि बहुत कंजेस्टेड है, तो इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं। होगा, चिंता मत करो, अब थोड़ा ठीक ठीक लग रहा है ना। तो बच्चे पूछे सर ये कैश कितना है, जो डेटर से पैसा मिलेगा वो कैश होगा। और एक हमारे एक चीज ना हमें पता नहीं, ब-, कई बार गलती कर देते हैं। अब बताओ प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट से डेटर कम होता है? प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट बताओ, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट क्या उससे डेटर कम होता है? कभी नहीं होता। तो मैं स्पेशली नोट लिख रहा हूं, प्रोविजन, देखिए आपके मन में जितने भी डाउट होंगे ना मैं सारा वहीं पे लिख देता हूं, बस आपको पेशेंस रखना। Provision for doubtful debt not record in debtor account, will not record. तो आप हमेशा याद रखिए प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट को हमारा डेटर कम नहीं होता। अब मान लेते हैं मुझे आपसे लेने फीस लेनी है, मान लेते हैं पाँच हजार रुपये मुझे आपसे फीस लेनी है और मैं सोच रहा हूँ ये पैसे लेके भाग सकता है, तो ऐसा थोड़ी मेरा डेटर कम हो जाएगा, डेटर तो मेरा पाँच ही रहेगा। जब ये भाग जाएगा तो मेरा डेटर कम होगा, समझे? तो प्रोविजन क्या है? अंदाजा है। तो अंदाजा से कभी भी प्रोविजनिंग करने से हमारा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अकाउंटिंग के अंदर पहले भी हमने अक्सर फाइनल अकाउंट में करते क्या थे, डेटर से माइनस कर देते थे। तो हमारे दिमाग में रहता है कि इससे भी डेटर माइनस होता है, और जैसे ही प्रोविजन दिखता है बच्चा फट से इसके अंदर डाल देता है और आंसर गलत हो जाता है। इस बात को ध्यान रखना, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स इसके अंदर नहीं आएगा। ये समझ में आया? चलिए सर, आपने इतना सारा बनाया, इसमें से क्या इस्तेमाल करेंगे? दो ही चीजें इस्तेमाल करना है। एक तो हमें लिखना है यहाँ बाय साइड में, सर क्या लिखना है बाय साइड में? By remittance. By remittance, remittance का मतलब क्या होता है कि जो ब्रांच है, ब्रांच के जितने भी एम्प्लॉय हैं वो दिन भर सामान से पैसा इकट्ठा करेंगे और वो पैसा इकट्ठा करके दे देंगे कहाँ ले जाके, तो ये हो गया रेमिटेंस। तो यहाँ पे पैसा दो ही जगह से आ सकता है, एक आ सकता है हमारा कैश सेल से, है ना, और एक आ सकता है कलेक्शन फ्रॉम डेटर, दो ही जगह हो सकता है, कैश सेल्स और कलेक्शन फ्रॉम डेटर। तो कैश, इसको थोड़ा कलेक्शन फ्रॉम डेटर, और कोई भी सोर्स होगा ना यहीं आएगा सर वो, और ये टोटल आ गया। सर इस अकाउंट से हमने क्या निकाला, ये क्या है sir, that is collection from debtor, collection from debtor. तो सर ये अकाउंट बनाने का एक तो ये पर्पस है, क्योंकि इसमें अगर आपको कलेक्शन फ्रॉम डेटर नहीं दे रखा तो इस अकाउंट को बना के निकाल सकते हैं। इसका मतलब सर ये भी बैलेंसिंग फिगर हो सकता है, और इसका इस्तेमाल कहाँ कर लेंगे हम, यहाँ पे करेंगे। समझ में आ रहा है। दूसरा पर्पस है बैलेंस सीडी नहीं दे रखा तो ये निकाल सकते हैं हम, और इसका इस्तेमाल कहाँ करेंगे हम। तो ये अकाउंट बनाने का सिर्फ दो ही उद्देश्य है। इस अकाउंट से यहाँ पे अगर ये दोनों चीजें आपको दे रखा हो क्वेश्चन में तो इस अकाउंट का कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन एग्जामिनर फिर भी बोले डेटर अकाउंट बनाओ तो बनाना पड़ेगा। अगर एग्जामिनर नहीं बोलता कुछ भी और ये दोनों बातें आपको मिल जाए तो हम इसमें से कोई चीज और इस्तेमाल ही नहीं कर सकते सर। सिंपल सी बात है। समझ में आई बात आपको? अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर बैड डेट्स खर्चा है और फिर आपका ये जो बैड डेट्स हो गया ये खर्चा है, तो आप इसको भी इधर दिखाओगे क्या? मैं बोलूँगा मैंने दिखा दिया। बैड डेट्स बताओ दिख रहा है आपको इस अकाउंट के अंदर? बताओ बैड डेट्स दिख रहा है इस अकाउंट के अंदर? दिख रहा है? अब मान लो, ध्यान दो, मेरे पास शुरू में डेटर थे 500, 100 रुपए बैड डेट्स हो गए, मैंने यह दिखा दिया 400। दिख रहा है बैड डेट्स अब? अब तो दिख ही रहा है भैया, मैंने सौ ही रुपए तो दिखाए इसके अंदर, और वो मैंने सिर्फ क्या दिखाया है, बैड डेट्स दिखाया है। तो जब आप किसी एसेट्स का ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस जब लेते हो तो उसके बीच में जितने भी काम होते हैं वो चीजें दिखा चुके हो आप अकाउंट के अंदर। क्या सेल्स रिटर्न दिखाए? दिखा दिया सर। क्या आपने यहाँ पे और भी कोई जितने भी काम हुए सब कुछ सारी चीजें हम इसके अंदर दिखा चुके हैं। तो इस अकाउंट में आने वाला बैड डेट्स क्या यहाँ पे आएगा? नहीं आएगा। सर डिस्काउंट दिखा दिया आपने, बताना डिस्काउंट दिखाया नहीं दिखाया? मैंने ओपनिंग बैलेंस लिया और कौन सा बैलेंस लिया और क्लोजिंग बैलेंस निकाला कैसे होगा, इन सभी को माइनस करके। तो जो इनके बीच का डिफरेंस होगा तो ये तो सब माइनस हो ही गया ना। तो मैंने डिस्काउंट इसमें दिखाया होगा नहीं दिखाया होगा? दिखा दिया। ऑल्दो ये विजुअलिटी में नहीं है, लेकिन आप ध्यान से सोचो ना तो इसमें रिफ्लेक्ट हो चुका है। <clears throat> अब सर यहाँ पे खर्चे, खर्चे, अब खर्चे दो प्रकार के होते हैं, ध्यान दीजिएगा सर। दो प्रकार के खर्चे कैसे? एक खर्चे हेड ऑफिस बोलता है मैं पेमेंट कर रहा हूं, एक खर्चा ब्रांच बोलता है मैं पेमेंट कर रहा हूं। दो खर्चे हो सकते हैं, या तो खर्चे का पेमेंट हेड ऑफिस करेगा या खर्चे का पेमेंट ब्रांच करेगा। समझो अब बिट्टू टिक्की वाले पे मैंने जो था एग्जाम्पल में, मैंने एक जो वर्कर है जो कैशियर उसको दिहाड़ी पे रखा हुआ है, वो पैसे लेके आया शाम को मेरे पास पचास हजार रुपए, सर आज की सेल पचास हजार रुपए, मैंने तेरा कितना देता हूँ मैं डेली, उसने बोला सर आपने डेली का मेरा हजार रुपए कर रखा है। मैंने कहा एक काम कर, हजार रुपए अपना रख ले, मेरे को कितना दे दे, उनचास हजार रुपए। तो मेरे पास कितना आ गया, उनचास हजार रुपए। रेमिटेंस कितना आया मेरे पास, उनचास हजार रुपए। समझ में आई बात? तो इसको बोला जाएगा खर्चा किसने पेमेंट किया, ब्रांच इटसेल्फ कर रहा है पेमेंट। यानी वो क्या करता है, अब डेली क्या करता है, पचास हजार की सेल होता है, हजार रुपए पहले रख लेता है और बोलता है सर ये आज की सेल। बोला तूने अपना रख लिया, हाँ रख लिया। दूसरा एक ऐसा हो सकता है जितनी सेल है तू ला, हफ्ते में एक दिन पैसे दूंगा मैं तेरे को, हो सकता है ये पॉसिबल, वो सारे पैसे आते जाएंगे आते जाएंगे, फिर मैंने उसको दिया। तो अब ध्यान देना, समझने वाली चीज है, समझोगे तो बहुत अच्छी चीज है। थोड़ा डिटेल में मैं जा रहा हूं, कुछ बच्चों को बोरिंग भी लगेगा, क्योंकि जो थोड़ा फास्ट बच्चे होते हैं ना, अब फास्ट बच्चे का मतलब उनको लगता है कि बस ये सिलेबस खत्म हो जाए हमारा, उनके लिए थोड़ा सा टेंशन है। और जिनको लग रहा है कि भैया ये कोई नई चीजें सीख रहे हैं तो उनको मजा आएगा। तो हर तरीके के बच्चा होता है यहाँ पे। अब मान लो मैंने पचास हजार आना था, मैंने यहां लिखा कितना, पचास, और मैंने बोला हफ्ते बाद तेरे को सैलरी दे दूंगा। मान लेते हैं हफ्ते का सैलरी कितना हो गया यहाँ पे, और या मान लेते हैं कि हम मैं तेरे को बाद में सैलरी दूंगा और दस हजार, ए, द-, एक हजार रुपए, तो मैं यहां लिखूंगा सैलरी एक हजार रुपए। अब बताओ अकाउंट के अंदर कितना दिखाया मैंने, फोर्टी नाइन दिखाया। अगर मैं बोलूं तू काट के रख ले तो फिर मैं यहां पे वो कितना दिखाएगा मुझे, और फिर अगर मैं एक हजार दिखा देता हूं तो अकाउंट के अंदर कितना दिखाए, फोर्टी एट, तो वो गलत हो जाएगा ना। तो इसका मतलब जो हेड ऑफिस खर्चे देगा उसको तो यहां दिखाना है, और जो ब्रांच पहले से ही कट कर लेगा वो नहीं दिखाना। समझ में आई सीधी सी बात? तो यानी जो हेड ऑफिस बियर करेगा एक्सपेंस, यानी यहां पे खर्चे कौन से होंगे, सारे हेड ऑफिस से। तो expense by head office, head office को ना थोड़ा मैं सिंपल शब्द में लिख रहा हूं एचओ, ठीक है ना, हेड ऑफिस। सर जो वो पेमेंट करेगा सर वही आएगा सर। अब वो आपको डिसाइड करना है, क्वेश्चन को डिसाइड करना है, और उसमें आप कैसे समझदारी दिखाते हो। तो यहां पे सैलरी, रेंट, जनरल एक्सपेंस, और जनरल एक्सपेंस के बाद अदर एक्सपेंस लिख देते हैं, ज्यादा लिखने की जरूरत है नहीं, आपको तो पता ही है सारे खर्चों के नाम। जनरल एक्सपेंस इधर आ गया, बाकी के खर्चे तो आप जानते ही हो, हो सकता है सर यहाँ पे बिजली का बिल हो सकता है, पानी का बिल हो सकता है, आने जाने का खर्चा हो सकता है, any kind of expense, all expense will be put in the debit side of branch account, ठीक है ना। किसी भी तरीके का हमारा आता है हम इधर पुट कर देंगे, बशर्ते कंडीशन ये है भैया हेड ऑफिस पेमेंट कर रहा हो उसका। अगर ब्रांच इटसेल्फ पैसे काट पीट के कर रहा है तो यहाँ नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे ऑटोमेटिकली क्या होगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगा। यहाँ तक समझ में आ रही है सारी बात, क्लियर है सर? यहाँ पे एक एक्सपेंस मैंने नहीं लिखा है, मैं जिसकी बाद में चर्चा करने वाला हूँ, पेटी कैश एक्सपेंस, और मैं पहले बताऊँगा पेटी कैश एक्सपेंस क्या होता है। बस चलो मैं लिख देता हूँ, आप बस नोटिंग ही तो करोगे आप इसका। पेटी कैश एक्सपेंस बता दूँगा, यहाँ पे लिखते हैं petty cash expense, petty cash, ठीक है, पेटी कैश, और इधर भी आ जाएगा पेटी कैश, करेक्ट। ये चीजें मैंने डाल दी है। इधर का आइटम पूरा हो गया, सब कुछ आ गया, अब रह गया इधर। अब ऐसा हो सकता है एक डेटर मुझे रिटर्न कर रहा है, ठीक है, दूसरा हो सकता है हमने खुद हेड ऑफिस को वापसी कर दिया सामान, मतलब सेल से कोई लेना देना नहीं है, हमने खुद हेड ऑफिस को बोला भैया ये स्टॉक खराब आया था इस बार, आपने जो भिजवाया था ये सही नहीं है, क्वालिटी खराब होगी, तो हेड ऑफिस बोलेगा भाई भिजवा दे। तो जब हेड ऑफिस हमें सामान भेजेगा उसको भी तो लिखना है, तो सामान जब हेड ऑफिस भेजेगा तो एंट्री अकाउंटिंग कौन कर रहा है, हेड ऑफिस, तो वो लिखेगा गुड्स सेंट इधर। क्या लिखेगा, क्योंकि हेड ऑफिस के लिए क्या है, खर्चा है, तो वो इधर क्या लिखेगा, गुड्स सेंट। और जब हम हेड ऑफिस को वापसी करेंगे सामान तो हम इधर लिखेंगे गुड्स रिटर्न, जो मेन पॉइंट्स होगा इसका। तो सर यहाँ पे मैं जगह बनाने जा रहा हूं, चलिए बन गई जगह यहाँ पे, ठीक है। अब मैं यहाँ बैठा लूँगा क्या, गुड्स सेंट। आपको समझ में आ रहा है गुड्स सेंट का मतलब क्या? मैं बिट्टू टिक्की वाला हेड ऑफिस हूं, जब मैं सामान भेज रहा हूं तो सेंट ही तो कर रहा हूं, तो गुड्स सेंट। और ये गुड्स जो मैं उसको भेज रहा हूं मेरे लिए क्या है, खर्चा है, इसलिए इधर। अब उसने क्या करा, उधर से भेज दिया मुझे, कस्टमर नहीं भेज रहा, कौन भेज रहा है, ब्रांच भेज रहा है, तो इधर बाय रिटर्न To HO, return to HO, HO मतलब हेड ऑफिस। समझ में आई बात आपको? यहाँ तक कोई दिक्कत? बस इतना हमें अकाउंट के अंदर लिखना है। और इस अकाउंट की मदद से हम क्या निकाल लेंगे सर? इस अकाउंट की मदद से हम क्या निकाल लेंगे? इस साइड में टू प्रॉफिट, टू प्रॉफिट। और आपको पता है इधर निकलेगा तो क्या होगा? लॉस। मैंने अकाउंट सिर्फ कौन सा बनाया है? डेटर, जो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड रहने वाला था वो बना दिया। और इसके अंदर कौन-कौन से बन सकते हैं सर? इसमें से कैश अकाउंट बन सकता है, मशीनरी बन सकता है, स्टॉक बन सकता है, जो भी नीड के ऊपर डिपेंड करेगा कौन सा अकाउंट बनाना है, जिससे रिलेटेड ज्यादा इंफॉर्मेशन होगा उससे रिलेटेड हम बनाएँगे। बताइए।
डेटर मैंने इधर कम करके दिखा दिया, मतलब डेटर कर दिया, पर कलेक्शन फ्रॉम डेटर के लिए तो अकाउंट बनाना पड़ेगा ना।
नहीं, कलेक्शन फ्रॉम डेटर यहाँ पे आ गया ना कैश,
नहीं, जो डिफरेंस है ना उसमें कलेक्शन इंक्लूड है।
डिफरेंस है सर उसमें देखना।
किस डिफरेंस?
ओपनिंग और क्लोजिंग डेटर के का
हाँ बिल्कुल कलेक्शन उसमें है, लेकिन हमें यहाँ पे सेल्स भी तो दिखाना है, तो सेल्स तो हमें अलग से दिखाना ही पड़ेगा। अगर मैं ओपनिंग डेटर लूँ और क्लोजिंग डेटर लूँ तो सब हट गए उसमें से, लेकिन इसमें से क्या-क्या हट गया, क्या-क्या आपने यहाँ पे हटा दिया, आपने बैड डेट्स उसमें से माइनस कर दिया, आपने सब कुछ माइनस कर दिया, आपने कलेक्शन फ्रॉम डेटर भी माइनस कर दिया। तो भैया कलेक्शन फ्रॉम डेटर तो मुझे यहाँ दिखाना ही है, इसलिए हम इसे दिखा के चलेंगे।
जो जैसे नॉर्मल अकाउंट में हम प्रोविजन बैलेंस शीट की लायबिलिटी में दिखाते थे, तो इसमें लायबिलिटी में दिखाना है।
नहीं, नहीं दिखाना। वो कभी प्रोविजन नाम की कोई चीज है ही नहीं दुनिया में वैसे एक्चुअलिटी में, वो सिर्फ कंपनी अपने हिसाब से मान लेती है, बाकी लॉ हमें कभी भी अलाउड नहीं करता प्रोविजनिंग करने का। अगर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स अगर ऐसा कुछ अलाउ करने लगे ना, तो मैं पता क्या करूँ, बैलेंस शीट में लिखूं 500 करोड़ रुपए का डेटर और पी एंड एल के डेबिट में लिखूं 500 करोड़ का प्रोविजन, प्रॉफिट हो गया जीरो, सरकार देखती रह जाएगी। हो सकता है लॉजिकली सोचो, सरकार को क्या चाहिए, टैक्स चाहिए, और मैंने क्या करा, डेटर बनाया 500 करोड़ और प्रोविजन दिखाया 500 करोड़, प्रॉफिट आ गया अंडा, सरकार को कुछ नहीं मिला, क्या हो गया? तो गवर्नमेंट तो मना ही करती है भैया प्रोविजन नहीं होता, लेकिन कुछ accounts के कुछ आपके आ, मान लेते हैं कि हमारे लिमिटेशंस है जिसको हमें फॉलो करके और डेबिट क्रेडिट को मैच करके चलना पड़ता है, ठीक है ना। तो यहाँ तक समझ में आया? तो ये था हमारा डेटर अकाउंट, branch account, जिसमें से हमने पी एंड एल अकाउंट और जो भी निकालना था हमने निकाल लिया। क्लियर? करेक्ट? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? कोई दिक्कत नहीं। तो इसको मैं अभी पीडीएफ आपको भेज दूँगा। अभी हम इस पे सवाल तो नहीं कर रहे, क्वेश्चन तो नहीं कर रहे। कल वाली क्लास जो साढ़े छह बजे है, डेफिनेटली इस पे क्वेश्चन करेंगे। और ये वाला सिस्टम कल मंडे है ना, छह बजे, हाँ तो छह बजे है, तो उसके अंदर ये खत्म हो जाएगा डेफिनेटली।
सर गुड सेंट की एंट्री एक बार और। गुड सेंट का मतलब जो हेड ऑफिस सामान ब्रांच को भेजेगा गुड्स मटेरियल बेचने के लिए, उसे गुड सेंट कहेंगे। शायद जो बच्चे लेट ज्वाइन हुए ना, अभी अपलोड भी हो जाएगी वीडियो, तो आप ना उसको देख लेना, ठीक है। तो ये branch account का बेसिकली अभी हमने फॉर्मेट किया है। फॉर्मेट के बाद ना हम बड़ी जल्दी इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे, तो वो आपको फिर समझ में आने लगेगा।